वेलकम तो पुलिश वाला क्लासिज आज 5th October है तो अब हम कल हुए महतोपूर इवेंट्स और जो पास्ट में जो भी इवेंट्स हुए हैं उनके बारे में डिसकस कर लेते हैं तो यह है हमारे पास थोट ओफ दडे तुम मेहनत में वफदार रहो सफलता तुमारी तरफदार रहेगी अगर आप अपनी तरफ से बेस्ट एफ़र्ट्स करेंगे तो आपको सकस्स मिलेगी आज नहीं तो कल यह शोर है तो अब हम कुछ पास्ट में जो इवेंट्स हुए हैं वर्ल्ड में वो देख लेते हैं जो भी इंपोटेंट रहेंगे मैं उनको हाइलाइट कर दूँगा तो मैक्सिमम आप वैसे फॉर्मली देख लीजिएगा ज्यादा इंपोटेंट है नहीं सिर्फ एक क्योशन इंपोइंट इंपोटेंट था नाइंटी फॉर्टिफोर में मैहिलां को मतादीकार आज ही के दिन प्राप्ट हुआ थाग करें भारत के इति यहस से भारत में मीरा सही जु मर्में मर्या Two-Peterman वह आज ही कि दिन 1989 में फिर्ट जज बनी थी सुप्रिम कोर्ड में तो अब हमारे पास पहला क्योशन है हाल ही में ट्रेपडोर मकडी का सबसे बड़ा जिवान मेगा मोनोरोटियम मेकलूस की किस देश में खोजा गया है तो यह होजा गया है ऑस्टेलिया में अगर हम बात करे और भारत के रिलेशन्स की तो ऑस्टेलिया भारत का एक नजदी की साज़ेदार रहा है और ऑस्टेलिया और भारत जो एक क्वाड समू है क्वाड के मेंबर्स भी हैं अगर हम बात करें क्वाड की तो क्वाड की फोर मेंबर्स हैं कौन-कौन से ओस्टेलिया इंडिया जप 나anna वाहते हैं ऩॉष्टिल्याओ से रिलेटर , तो अस्तुले के प्रदानमंतरी शॉष्टिला अजाशने मंधित्र है अजुड़िकिश मधित about there and Austा मुडरा ,aaaa तो बडेली शॉष्टिली इन युजॉॐ। जलसंदी भी अगर आ रहें बात करें ? अगर हम बात करें वहाँ पे जो घासके मैदान है, उनको हम बौलेंढ दाउंस कॉछा जाएं काफी आब गॉसन पूचा जाता या बुक्छा जा गारेंज़ जाएं कि घासके मैदानों हो अफरीका में क्या बोला जाता है, अजस्य बौला जाता है तो यह उस्टिलियम क्या और जदोरे पर श्टिलया के दवारा पास किया है तो next question हमारे पास हाल ही में Churchill के युद कारेयले को किस ग्रुप ने लेकजरी होटल में बदल दिया है तो जो Hinduja group है दोस्तों उसने Churchill के जो युद कारेयले भा उसको अड़ल में बदल दिया है अब हम बात करें अगर चल इस इमारत के बारे में तो इसका निर्मान उननी सो छे में हुआ था और इसके आर्टिटेक्ट विलियम यंग थे दोस्तों अगर चर्चिल किस वजे से चर्चित है तो इस बारे में बात करें तो चर्चिल जो Second World War हुआ था उस समय बिटेन के प्रधानमंत्री थे अगर बिटेन की राजधाने की बात करें तो यह लंदन प्रधानमंत्री तो आप सभी को पता हिए यह भारती मूल के रिसी शुन्यक औ तो इसका नाम था अजय वर्यर दोजार थेज़ नेक्स्ट क्यों से हाल ही में किसने भारत की पहली 5G Training Labs और 5G Health को लोंच किया है तो जो जो जी किसन रेडी है दोस्तों उनके दवारा यह लोंच किया गया है अगर हम बात करें जी किसन रेडी तो वो मानन यह भारत के ग्रह ग्रह राजय मंत्री है और अगर बात करें भारत के ग्रह मंत्री की तो वो अमिच्छा है तो यह पहली लेब कहां पर स्थापित की गई है तो यह पहली लेब बैंगलोर में स्थापित की गई है हाल ही में उत्रपूरी राजियों में यह है लॉंच कर दी गई है किस राज्य की मुख्य मंत्री ने प्रदूशन सी निपटने के लिए 15 पॉइंट का विंटर एक्षन प्लान लोंच किया है तो जो मैक्सिमम जो पॉल्यूशन की प्रोब्लम है दोस्तों वो आप सभी को पता है वो दिली सही रिलेट करती है तो यह है देली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल के दौरा लोंच की गई है अगर हम यह 15 पॉइंट एक्षन प्लान की बात करें तो इसके तहत कुछ उपायश जाये गए हैं जैसे सडकों पर पानी का छिड़काओ करना 15 से 20 दिन के लिए पराली का निस्तारन करना तेरा स्थानों पर वो रूम बना कर टीम गठित की गई है कच्रा जलाने पर इस दोरान प्रतिबंद रहेगा अगर हम बात करें देली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल है राजयपाल वह है विन्यकुमार सकसेना हाल ही में यहां सुगम्य साहक योजना वन टाइम सेटलमेंट स्कीम का नावरन हुआ है नेशनल ट्रेनिंग कॉनक्ले होगा उधगातन भी देली में हुआ है अगर हम इसके अलावा देली में हुए हाल ही में हुए मैतोपून इवेंट्स की बात करें तो जी 20 का योजन हुआ था जिसका फेमस पोर्ट था भारत मंडपम तो मेजबानी करेंगा दोस्तों नाई देली में तो इसका आउजन चार से 6 अक्टूबर 2023 की मद्धे किया जाएगा अगर हम बात करें पी ए टी ए की फुल फॉम की तो पैसिफिक एसिए ट्रेवल असोचेशन तो फुल फॉम थोड़ा याद कर लीजेगा इसका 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 इ नेक्ट क्योशन है हमारे पास हाल ही में कानून तक्निकी और नियाय पर उत्तर चेत्र वन सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया तो यह आजन दोस्तों नाई निताल में हुआ था अगर हम इसके बारे में कुछ डिटेल देखें तो उत्तराखंड के राजयपाल कोन है उत्त सकते हिं अमेन ाको अवयले एसमें नीच्स ् कूण है हाल ही में किसे इंड्यां न्यूप पर सो साइटी का अध्यास चुना गया है तो इंडेल न्यूपेबर शो कि यह नुक्त किया है दोस्तों, SEST-AYO का अध्यक्स की से नुक्त किया गया है? सेलेच गुपतागो SEST-AYO का नए अध्यक्स नुक्त किया है, तो यह देख लिजेगा, SEST-AYO का अध्यक्स है, वो इंपोर्टेंट रहेगा दोस्तों, Next Question, हाल ही में किसने पंदरवे टिफ के उध्याटन में भारत का प्रतिनि दित्तु किया है? अगर हम बात करें, टिफ की तो यह एक सारवजनिक film festival है तो इसमें किसने प्रतिनिदितु किया है? तो यह किया है कि अगर्टो आयोजन इसका टोरंटो कानाड़ा में अच्छापना निच्छापना अच्छापना इसका अच्छान लाश्ट मन्थ के विए लाश्ट मंथ सेप्टेंबर में ही हुआ है यह एक प्रतिष्टित फिल्म फेस्टिवल है इसका 46-48 वा संस्क्रण था next question है हाल ही में महात्मा गांदी की 150 वी जैनती पर किस राज्य में 237 मारक के रूप में दुनिया के सबसे बड़ा गुंबंद का उधगाटन किया गया है तो यह किया गया है दोस्तों महारास्टा में अगर हम बात करें महारास्टा की तो यह मारास्टा के पूने में स्थिद हैं गुबंद के चेत्रफल में भी बड़ा है इसका नाम थेर्वी सती के संथ ज्यानेशवर पर रखा गया है अगर हम बात करें महारास्टा के मुख्यमंत्री की तो कौन है महारास्टा के मुख्यमंत्री एकनाच सिंदे हैं अगरास्टा के मुख्यमंत्री है और वहाँ पे फिलहाँ दो मुख्यमंत्री है अजीत पावार और देवेंदर फन्वीश जो वहां के पूर मुख्यमंत्री भी थे नेक्स्ट के उसन है अठारा अक्टूबर के बीच में अर्जन्टीना के वियूंस आयस में होने वाली तीसरा युवा ओलम्पिक खेलों के भारती टीम के दोजवास्ट किसे चुना गया है तो यह मनू भाकर को चुना गया है वो एक निसाने बाज है आप सत्रा 나오यों में भारती दोजवाक जेरीमी लारी नारिनुंगा हो इसमें कुल भारत तेरा पदक अपने नाम किये और एगयर्वात के स्थान का बात की जाये तो वह सत्रवे स्थान पर रहा पहला स्रॉन पदक मनु भाकर ने अपने नाम किया था, सबसे आधिक पदक अगर बात करें, तो इसमें रसिया ने सबसे आधिक पदक अपने नाम किये थे, अगर इन खेलों के उद्देश से की बात की जाए, तो मनुष्य को विक्सित करना और विसु शांती में अपना इसमें, यह देश का पहला अत्याधूनिक दिव्यांग खेल परीजर है, जिसका निर्मान केंद्रिय कृषी मंतरी नरेंदर शिंग तोमर की पहल पर किया गया है, यह मद्द्यपर्देश के गवालियर जिले में बनाए गया है, मद्द्यपर्देश से रिलेटिड़ अर इ CM, राइज स्कूल की घोषना हुई है, CM, लर्न एंड अर्न योजना की हाल ही में वहाँ पर सुरुआत हुई है Thank you for watching, इसकी बीडिया आपको हमारे टेलिग्राम चैनल प्लीज वाले क्लासी पर अवैलेबल के रवादी जाएगे, Thank you, thank you once again